एक्ससाइज 15.1 ट्यक्त है सुल्क कोने जा रहा है लोग छिप्टे करना हम के है probability class 10 mathematics the first question जो है fill in the blank से complete the following statement फर्स्ट कुश्चन पढ़िये probability यहनु इवन्ट e plus probability of the event not e ट्यक्हिए event e और not e दोनों क्या हो जाएंगे copper complimentary event कि प्रभ और टिक अधे ए ऐंडी फिल्स का अथ्यग कर्दराइग ढूल टी ऑफ एँवेंट देट केन नोट हेपन इज ठीक सावङ जो नहीं आप तो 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 आप एसा एवनगा प्डी गावज्चाहिं कि जीरो अज्छाच विएटीज क्वाइब एवेंट किया लिखेंगे अप एप एप इमपॉसिबल सब्सक्राइब आप प्रॉइब इंवेंट देट इस साटें टू है जिसके होने की जो पॉसिबिल्टि ए वह 100 पर संट होना ही होना है ठीक है तो ऐसे इसे बॉरबर एयसे ऐब आप पावबलिटी बॉन possible event sorry certain event तो इवेंट या सब्सक्राइब कहते हैं समा प्रोबरेटर और एलिमेंटरी इवेंट आफ एक्सपेरिमेंट इज वन इलिमेंटरी इवेंट के जो कॉंस्ट में ने बताया था वागा सारे इलिमेंटरी इवेंट को समकरेंगे क्या एक बद वन प्रोब्रोबरेटी आफ एण इवेंट से इता होता है वह 0 के एक्वल जीरो से बड़ा और जीरो के एक्वल लेज देन और एक्वल टू वन जीरो वन के बीच में रहता है ठीक है तो यह हमारा कम्प्लिट अभालों से क्वेस्चन फर्स्ट क्वेस्चन हो गया है ठीक है यह पेज नमबर 300 पे कम्प्लिमेंटरी इवेंट का कॉंसर्ट भी या मालक में और इसी पेज पे जो क्वेस्चन वन का से सेकेंड पार्ट भी आ हुए इंपॉसिबल इवेंट खा इसका आउटकम क्या रहा था जीरो एसे इवेंट जिसके आउटकम क्या हो जीरो हो इसकी प्रॉबबैल्टी जीरो हो और ऐसे आप इवेंट को क्या बोलते थे इ पॉसिबल इवेंट जिसका अपकररें सिम पॉसिबल हो फिर आपका क्वेशन हेवन का तॉर्ड पार्ट का था कूर आवाटकम एवेंट का ऐसे बेन्ट इसका फेवरेवल आउटकम जो है टॉसम ऐसे इवनच यह पालड़ इवेंच प्रॉंड नाव्हा relación आउटकम्स के सेम हो जाए तो ऐसे इवेंट को हम स्वेर इवेंट और सटेन इवेंट कहेंगे और इनकी प्रावबर्टी कहाएगी वन इनका अकरंस हंडेट परसेंट होगा तिये तीन उसांज में आ गया होगा आते हैं एलिमेंटरी इवेंट पर ठीक है रेंज भी देख ल अग्णाट वरने 2 में क्योंकि ने क्या आउटकम्स वन थे ठीक है इवेंट है इनका सम्क्रावन में आल इलिमेंटरी इवेंट का संब यह सब मने पढ़ चुगा तो उसी पर है पहला कुशन बनाया गया है क्वेशन नमबर टूर पढ़िए वीज़ेदा फॉलिंग एक्विली लाइकली आउटकम तो जब यह हमने कॉंसेप्ट जो मारा टॉपिक था पहला टॉपिक इंट्रोड़क्शन दूसरा टॉपिक प्रॉबर्बर्टि यह थेोरेटिकल अप्रोच तो वहां पर पहला कॉंसे सबकी सेम चांसे होते हैं अकरेंस के सबकी प्रॉबर्बरिटी सेम हो एक्वल हो तब इस आउटकम को एकुली लाइकली का जाता है किसी का कम किसी के ज्यादा नहीं होना चाहिए ठीक है तो देखिए ट्राइवर अटेंब्स टू स्टार्ट अ कार स्टार्ट डाज नोट स् स्टार्ट किया जा रहा है हमारा इवेंट है कार स्टार्ट हो रहा है और नहीं स्टार्ट हो रहा है तो क्या यह आउटकम्स एकुली लाइकली है नेक्स्ट प्लेवर अटेंब्स प्लेयर अटेंब्स टू सूट बास्केट बाल सी सूट और मिस्ट शूट सूट सूट के जो question में जो third or fourth part है किसी true false question है आपके पास उसमें आप answer दे रहे हैं तो आपके पस दो ही option है true false का आप answer करेंगे ठीक है तो यह सही हो सकता है या गलत हो सकता है 50-50% chance है equal chance है 1 by 2 1 by 2 गा तो यह third option है यह हमारा इसके outcome जो है वो यह equally likely है फोर्थ में baby is born it is boy or girl ठीक है baby born में भी दोई case है boy कोई baby boy होगा या girl होगा ठीक है यहां भी 50-50 chance है और दोनों की probability is same 1 by 2 1 by 2 third or fourth हमारा जो example है यह experiment जो है यह experiment के जो outcome से वह equally likely है ऐसा हम लिखतेंगे ठीक है और फर्स्ट और थर्ड सेकेंड में देखिए आप जब कार को स्टार्ट करने जा रहे हैं ठीक है तो यह कार स्टार्ट हो रही है और नहीं हो रही है तो दोनों का इक्कोल chance नहीं है 50-50 परस्ट या 1 by 2 1 by 2 इसकी probability नहीं है ठीक है तो इसलिए इसकी outcome quickly likely outcome नहीं हो जो इस experiment का जो outcomes हो रहा है वो outcome है car start होना गर्ज नाट start दकर और कज स्टाट ना होना तो दोनों के सेम chance नहीं है प्लेयर attend to suit a basketball ठीक है एक basketball को suit कर रहा है तो बॉस्केटबल को suit करना और इसको miss करना यहां भी दोनों को इकोल चांस नहीं है ठीक है इसलिए इसके आउटकम्स क्या है एकली लाइकली नहीं होंगे कुछिन नमबर थर्ड पढ़िए वाई इस टॉसिंग अ क्वाई इस टॉसिंग इस टीम बॉल पहले लेगी ठीक इसको डिसाइड करने के लिए कि टॉसिंग कौईन जू है को ट्वाश करना उसे एक फेएर वे फेए एक सही तरीका क्यों मना जाता है ठीक है विसंग कौईन ये कौन को ट्वाश करके हम डिसाइड करें कि कौन सी टीम पहले बॉल लेगी इसे एक फेयर वे क्यों माना जाता है क्योंकि tossing coin region क्या है क्योंकि tossing coin जो है से आप consider करेंग to be fair or deciding which team should get the ball at the beginning of the football because tossing coin have the experiment हमारा experiment tossing coin have equally likely outcomes जो इसके आउटकम होंगे वह equally likely होंगे ठीक है और के वाल दो possible इसके outcomes है head or tail ठीक है और हमारे टीम आपर टीम कितनी है दो टीम है ठीक है दो possible outcomes वह भी unbiased unbiased है और equally likely है ठीक है इसलिए कि यह हम भी यूज करते हैं तो यह पूसर नहीं आगा होगा ठीक है इसके आपको जाओटकम से होंगे उनसे हम प्रेड़क्ट भी नहीं कर सकते हैं दो यह option है head or tail prediction भी करेंगे तो 50-50 का चांस है ठीक है तो इसके answer sheet में पिछे जो region लिखा यह भी आप लिख सकते हैं जब when we toss a coin वही जो मैंने समझाए भी लिखा भाए the outcome head or tail are equally likely equally likely होते हैं और unpredictable है है और टोटल टोड़ पॉसिबल वे हैं 2 head or tail so the result of an individual kind test is completely unreliable the region इसको लिख लीजेगा question number 4 पढ़िए वीज़त of falling cannot be the probability of event इसमें कौन सा probability of event नहीं हो सकता तो probability of event का जो range मैंने बताय था भी यहां पे greater than equal to 0 or less than equal to 1 0 के बराबर है 0 से बड़ी एक के बराबर एक से छोटी होनी चाहिए मतलब कि positive होनी चाहिए ठीक है तो यह value देखिए 0.7 0 से बड़ी एक से छोटी यह D हो सकता है 2 by 3 2 by 3 इसको भी point में कर्मट करेंगे है यह भी value 1 0 से बड़ी है positive है और 1 से चोटी है क्योंकि इसकी बड़ी 0.66 something आएगा ठीक है तो यह नेगेटिव वैलू है इसलिए यह वैलू यह ज़्क प्रोबीटियों इसा आप लिख सकते हैं कि अब नेश्ट पढ़िये पी आफी पोबिल्टी जीड़ी जीड़ी आइगा तो फ्रोबिल्टी आप नोटी तो फ्रोबिल्टियों नॉटी दूनों को इक्कोल करके क्या आएगा यहां पहला कुश्चन है दोनों की प्रबबिल्टी इवेंटी की नौटी की दोनों की वन है आपनों की चाहिए वन में से इवेंटी की प्रबबिल्टी माइनस कर देंगे तो आपका यह यह आ जाएगा 9.9 स्वरी 0.95 आ जाएगा जाएगे बने प्रबबिल्टी आफ इवेंटी इस 0.05 अब इन मालूंगे प्रबबिल्टी आफ इवेंट नौटी की से दीनौट करते हैं ए बार से equal to 1 तियो होगे 0.05 ठीक है probability of 0.01 probability of event 0.01 equal to 1 minus 0.05 तियो 0.95 0.95 ठीक है योगे answer question No.6 पढ़िये bag contain lemon flavored candy only mainly take out one candy without looking into the bag what is the probability that C takes out orange flavored candy lemon flavor and second part is लेमन फ्लेवर्टश एक बैग में केवल लेमन फ्लेवर्टश है ठीक है मटनी नें टेक demiş टेक आउट वने केंडी विदाओं लोक्शिक बेंट बीना ब्र多数 में देखे ऊसमें सग्सक्राइण करनी चाहिए पहला पर ओरंघ़् वर कंडी होनी चाहिए तो अरंज़ तो में है नहीं है तो इसके आँटिम्स leben crimes 0 और इसकी पॉबरिटि जीडि ले मन फ्लेवर कंडी तो इसमें सारे जो ले आउटकम से इसकी इवेंट का वह पॉबरिटिम्स आपकम्स उसके quality होंगे यह श्र्र इवेंट है सर्टेन इवेंट है इसके होने के जो occurrence है 100% है इसकी probability बनों जाएगी ठैक है तो जो भी statement मैंने बोला है वही लिखना आपको तो समझना गया है क्यों यह zero हो रहा है क्यों यह बनों हो रहा है ठैक है जो possible event सब्सक्ता तो तो पॉसिब सीभिसोड इभर आउटकम से जीरू विक और रीपीट कर रहा है मात क्यों को यह उर्ट कि सब्सक्ते लिए को हुआ टीक है तो कि आप मैं मेंered स्फ्लेवर केंड़ सब्सक्ते rij प्रोड कर दो व्ला duy में। there is only lemon flavored candy the total possible outcome is all lemon flavored candy the favorable outcome is 0 so this is impossible event so its probability is 0 next, second part lemon flavored candy the event is lemon flavored candy its favorable outcome is all equal to the same all possible outcomes it is a sure event and a certain event which occurrence is 100% so the probability of this event is 1 this statement question number 6 question number 6 it is given that in a group 3 students probability of 2 student not having the same birthday is 0.992 what is the probability that 2 students have the same birthday 3 student group 3 student student same birthday same birthday equal birthday is 2 student student have the same birthday 2 student same birthday 2 student same birthday 1 student student enter 2 best student 1 2 student Chip 1 two हम जाके बहें है इस्टुडेंट नॉटैंट नॉटैंट उसने मन लिया है इस्टुडेंट ठीक है नॉट है नियाविट चेल बर्थ एडिक ठीक है और इसकी प्रब्राबिल्टिक इने गीवें है 0.992 0.992 और ठीक है नौटी ठीक जिसे किसी रिपिजन किया जाएगा यह बार से ती हो जाएगा इस्टुडेंट्स एविंग सेम बर्थ एडिये ठीक है और वी नो देट टी ओफ इवेंट टी पी ओफ इवेंट नौटी इसे तो प्रफ इवेंट पी ऑफ इवेंट प्रफ इवेंट प्रफ इवेंट आए टी ती जिडिव पॉइंट नौटी यह जाएगा जिड़ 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 एट आस्वा प्रफ इवेंट कर लेंगे ठीक है एक और इसमें प्रॉबर्टी जो है यह दो स्टूडेंट का है यह तो स्टूडेंट में लिखना होगा टू स्टूडेंस नौट एविग एविग जाए इस नमबर एक परिये हैं अब एक गंतिंट ए ड्रेड बॉल पाइब ब्लेग बॉल इस दो इस दो आट इस दो प्रॉबर्टी दो इस देड़ नौटे नौटे यह जा ऐग एक बैग में तीन डेड बॉल हैं फाइब ब्ले और तोटल बॉल हो गया फाइट अब पॉसिबल आउटकम्स हो गया एट सारे घी किसारेब लॉकली प्टी ओगी ओगी फ्रेड के लाइक लिया अउटकम्स बॉल इस घॉन एटर रॉंड द रांद्ध यह वाट इस ड्रॉड और बॉल टेड्र बॉल इस बोले तो हो गया ही नौटी हो जाएगा ठीक है तो रेड होने की प्रवबिल्टी फिर विल आउटकम की नहीं हो जाएंगे त्री और टोटल पॉसिबल आउटकम इस एट एट इस त्री भाई एट इसे निकालने क्लिक्या करेंगे वन से माइनिस कर देंगे जो भी हमने पिछे किया से में नौटी निकालने के लिए ठीक है तो कंप्रिमेंट इवन फॉर्मला इस करेंग वन से माइनिस करेंग और डाइकली भी करेंगे तो भी फाइब एट हैगा हुआ है तो कुछ नमरेट कैसे अपसॉल करेंगे है है ठीक है ठीक है टोटल पॉसिबल आउटकम्स यह कितना है थ्री फ्लस फाइब एट ठीक है बॉल अब आते हैं इवेंट इसको ही मानते हैं इसको ही मानते हैं आफ गेटिंग रेड़ गोल हो गया है और ठीक है तो उसका फेवरेबल आउटकम्स किया है कितने थ्री ठीक है अवेल आउटकम्स यह रिले टो एटी यह अवेल आउटकम्स Kenneth टॉरी टुव्री बेशड़ ग 75 यह रिवेबलगramраш बालेंस में तो प्रॉबिल्टी फॉर्मला लिखना चाहिए आप भी सकते हैं आउटकम्स फेवरेबल टूइवेंटी डिवाइड बाई जो फॉर्मला आउटकम्स में टोटल पॉसिबल आउटकम्स ठीक है पॉसिबल आउटकम्स तती होगे आपका थ्री वाई एट पार्ट हो गया है एट का फॉस्ट पार्ट एट का सेकेंड पार्ट देखिए एट का सेकेंड पार्ट हमें चाहिए नौट टी ठीक है ए बार ठीक है डेट बल नहीं होना चाहिए नौट गेटिंग डेड बॉल एवेंट क्या है नौट गेटिंग गेडियर πिया वेडियर भी वेड़ गेडर्ट गेड़ एक बार्ट को Yep नहीं हो टार्ट कि वन्थ। और आट एक सःपने कुर सका देंग एडियर एं जाएगा हम कि फाइब बाइट ली भी करेंगे तो जिसके फेवरेवल आउटकम निकालेंगे तो कितने आएंगे फाइब लेड़ बॉल कितने नहीं है पांच ठीक है तो पांच बटे आठ फाइब ये टा जाएगो कुश्ण नुमर नाइन पढ़िए बॉक्स कंतेंड फाइब लॉर्बल येट वाइट मॉर्बल और फोर ग्रीन मॉर्बल सें ठेक है तो एक बॉक्स में फाइब रेड येट वाइट फोर ग्रीन ते होगे आपका 17 मरबल है वन मारबल इस टेकन आउट अप दे बॉक्स एट रेंडम ठीक है एक मारबल को बहा निकल गए मारबल जानती है अब जो बच्चो बच्चे खिलते हैं चोटी-चोटी शीशे की गोलियां जो होती है कंचे बोला जाता है ठीक है एक मारबल उन्हें निकाला एट तो जो 17 जो इसके टोटल पॉसिबल आउटकम जो है तो 17 हो गया और पहला स्टेट में लिखेंगे टोटल पॉसिबल आउटकम इस 17 पाई प्लस एट प्लस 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 फोर इस 17 एंड वन मार्वल इस टेकन आउट आउट अप दे बॉक से रेंडम इस ने रंडम ली होनी चा ठीक है सेकेंटी में वाइट नौट ग्रीन इसके फेवरेबल आउटकम कितने हो जाएंगे रेट का 5 और टोटा पॉसिबल एंड के 17 तीसका अंसार है 5 बेस 17 वाइट जो है मारवल जो है एट ठीक है इसके फेवरेबल आउटकम जो है एट तो प्रबाबिल्टी हो जाएग एट बाइस 17 नौट ग्रीन ग्रीन को छोड़ना है तो ग्रीन को छोड़के कितने हैं आशके फेवरेबल आउटकम से यह हैं 13 तो थाटीन बाइस 17 इस तरह से कुश्चन हो जाएगा हम है ठीक है तो सबस्के पहले आप टोटल पासिबल आउटकम लिए सकते हैं ठीक है टोटल नमबर आप टोटल नमबर आप पॉसिबल ऐसे मैंने सब कुछ बोल दिया है आप सुन के लिए सकते हैं पॉसिबल आउटकम्स ठीक है इन बॉक्स कितना जाएगा यह 5 प्लस 8 प्लस 4 तियर जाएगा 17 कितना 17 ठीक है 17 हो गया आब ठीक है बोल मार्बल निकला जा रहा है sorry बोल नहीं मार्बल है तो इसको इवेंट आर ले लिते हैं ठीक है मार्बल तो R आप मुरे निगा democracy को शायेका मार्वल इस रेडगे फेवरेवल ओटकम्स कितने हो जाएंगे कितने रेड़ बाल हैं या लिख लीजगे फेवरेवल ओटकम्स 5 रेड़ बाल प्लीट्टी ओफ ऑफिवेंट आर प्रेवरेवल आउटकम्स रिलेटेट टू इवेंट और डिवाइड वाइड टोडल पॉस्बल आउटकम्स ती हो जाएगा 5 बाई 17 तो फर्स्ट पार्ट ऐसे हो जाएगा अब आते हैं इसके सेकेंड पार्ट पे अब आप जुग वाइड है तो मारवल इज वाइट ये वेंट मान लेंगे ठीक है और इसका फेवरेवल आउटकम्स अब लिखेंगे एट एट वाइड मारवल आउटकम्स ठीक है और इवेंट डबलो एट आ गया प्रॉबल्टी लुख फॉर्मूला लिखकर एट वाइट वाइट सेवेंटीन का तेक है अब अब नॉट ग्रीन लिखा वह हैं नॉट ग्रीन ठीक है इसको भी आप माल दीजिए जी या ग्रीन का निकालके भी फांड राइट या ऐसे ही करते हैं डाइड गी लेते हैं नॉट ग्रीन लेत और प्रबाबिल्टी आफ नॉट गेटिंग ग्रीन बॉल यह जाएगा इस फॉर्मॉला लिखकर थर्टीन बाइ सेवेंटीन इस तरह से ही तीनों पॉजिशन आप कम्रीट कर सकते हैं तीनों पार्ट इस यह हमारा फॉर्स्ट पार्ट था इन नाइन का सेकेंड पार्ट है क्वेशन नंबर नाइन का थर्ड पार्ट है अब क्वेशन नंबर टेन करना है